Hello everyone, welcome to Savi's kitchen. आज हम बनाएंगे घर पर ganne ka juice बहुत ही आसान तरीके से। बिना गन्ने के हम यहाँ पर ganne ka juice बनाएंगे, वो भी मिनटों में बन कर के तैयार हो जाएगा और पीने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। जो मार्केट में ठेले वाले जो जूस देते हैं हमें गन्ने का, बिल्कुल वही टेस्ट आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। घर पर ganne ka juice बनाने के लिए हमें यहाँ पर चाहिए गुड़। मैंने यहाँ पर गुड़ लिया है। मैं यहाँ पर दो गिलास ganne ka juice बना रही हूँ। आपको यहाँ पर जितना बनाना हो उस हिसाब से आप यहाँ पर गुड़ की मात्रा ले सकते हो। तो आप यहाँ पर गुड़ किसी भी तरीके का ले सकते हो। तो मैंने ये देखिए इस तरह का गुड़ लिया है। अब हमें यहाँ पर इसको थोड़ा बारीक कर लेना है। आप चाहें तो यहाँ पर इसको थोड़ा सा कपड़े में रख कर भी कूट सकते हो। तो मैं इस तरह से नाइफ़ की मदद से इसको बारीक बारीक इस तरह से हम कट कर लेंगे। इससे जब हमारा जो गुड़ है भीगने में बहुत ही आसानी होएगी इसको। जो हमारा गुड़ है वो भी गन्ने से बनता है। तो आज हम गुड़ से बनाएंगे गन्ने का बहुत ही स्वादिष्ट जूस। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और बनाने में बिल्कुल भी इसको टाइम नहीं लगता है, मिनटों में बन करके तैयार हो जाता है। तो ये देखिए इस तरह से हमें इसको यहाँ पर रफली काट लिया है। अब हमें यहाँ पर एक बाउल लेना है, उसमें थोड़ा सा पानी रखना है हमें और इसको पाँच मिनट के लिए हम यहाँ पर ढक कर रख के रख देंगे। इससे जो हमारा गुड़ है वो अच्छे से घुल जाएगा पानी में। तो ये देखिए पाँच मिनट हो चुकी है, हमारा गुड़ काफ़ी सॉफ्ट हो चुका है। अब हमें यहाँ पर लेना है एक मिक्सी का जार और इसमें हमें इसको डाल देना है। अच्छे से हम इसमें डाल देंगे। अब हमें यहाँ पर लेना है फ्रेश पुदीना। तो हमें यहाँ पर पुदीने को धो करके अच्छे से इसमें डाल देना है। और अब हमें यहाँ पर डालना है थोड़ा सा नमक। नमक मैं यहाँ पर काला नमक ले रही हूँ, थोड़ा सा मैं यहाँ पर काला नमक डाल देंगे। और एक मैंने निकाल के रखा है नींबू का रस, इस तरह से नींबू का रस डाल देंगे। अब हमें यहाँ पर थोड़ा सा टेस्ट बढ़ाने के लिए मैं यहाँ पर डाल रही हूँ थोड़ा सा चाट मसाला। इससे हमारा जो टेस्ट है बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा गन्ने का। और थोड़ी सी हमें यहाँ पर आइस डाल देनी है। आइस को थोड़ा मैंने बारीक कूट लिया है। तो अब हमें यहाँ पर इसको डाल करके अच्छे से पीस लेना है। तो आप देख सकते हो, ये देखिए बिल्कुल हमारा ganne ka juice बन करके तैयार हो चुका है। आप देख सकते हो बिल्कुल बाज़ार जैसा दिख रहा है। अब हमें यहाँ पर लेनी है एक छलनी और इसको अच्छे से हम यहाँ पर छान लेंगे।
इस तरह से हमें इसको छान लेना है। यहाँ पर आप जितनी ज़्यादा आइस डालोगे, उतना ही ज़्यादा हमारा गन्ने का जो जूस है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो अभी हमने यहाँ पर छान लिया, आप देख सकते हो। अब हमें यहाँ पर इसको सर्व करना है। हमने यहाँ पर लिए दो गिलास और अब यहाँ पर हम डालेंगे खूब सारी आइस। ठंडा ठंडा जब हमारा ganne ka juice हम पियेंगे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो यहाँ पर आइस आप बहुत ही ज़्यादा मात्रा में डालें। तो मैंने यहाँ पर पाँच छः के करीब आइस क्यूब लिए हैं, उनको बारीक कूट लिया था और इस तरह से दोनों गिलासों में हमें डाल देना है। अब हमें यहाँ पर अपना जो ganne ka juice है वो डाल देना है। तो लीजिए हमारा ganne ka juice बिल्कुल रेडी हो चुका है। आप एक बार इस तरह से ganne ka juice बनाकर पीजिए, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है और आप बाज़ार का पीना ही भूल जाएंगे। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe करें, अपने सभी दोस्तों में शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।